नमस्ते दोस्तों तो बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ratan Baisa ki Rasoi में। तो आज ना हम बहुत ही शानदार रेसिपी लेके आए हैं। आप तुरई देख के चौंक गए होंगे कि अब तुरई की कौन सी शानदार रेसिपी होती है। हर किसी को तुरई पसंद नहीं होती है। तो आज हम इसकी एकदम नई रेसिपी लेके आए हैं, जिसे बनाएँगे ना तो घर वाले आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। यकीन मानिए, ये साउथ की बहुत ही ज़्यादा एथेंटिक और यूनिक रेसिपी है। बहुत लाजवाब होती है और बहुत हेल्दी भी होती है। तो आज हम आपको वो उसी एथेंटिक टाइप से बनाना बताएँगे। तो सबसे पहले तुरई को जो है आपको अच्छे से धो के ले लेना है। फिर पीलर की हेल्प से आपको जो है इतना ही छिलका निकालना है, ज़्यादा तुरई का छिलका नहीं निकालना है। आपको पता नहीं होगा तो हम आपको बता दें कि इस तुरई के छिलके की भी चटनी बनती है दोस्तों। अगर आपको पसंद है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएँ, हम आपके लिए वो रेसिपी भी लेके आएँगे। तो ये देखिए, मैंने तुरई को जो है इस तरह से पील कर दिया है। अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर देंगे। तो इस तरह से चाकू की हेल्प से जो है तुरई को आपको कट कर देना है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे दोस्तों तो आपसे नम्र निवेदन है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो ये देखिए, यहाँ पे तुरई को जो है हमने कट करके ले लिया है। अब मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची ली है, ये स्पाइसी वाली यानी कि बहुत ही तीखी वाली हरी मिर्ची है। तो छः से सात हरी मिर्ची मैंने यहाँ पे ले ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मिर्ची के जो है डंठल निकाल देंगे और इन्हें दो-दो टुकड़ों में कट करके ले लेंगे। वीडियो दोस्तों अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने में कंजूसाई मत कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिए। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, पैन के अंदर तेल डाल दिया है। तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म होने देना है और फिर उसके अंदर हम मिर्ची को डाल देंगे। मैंने यहाँ पे तेल जो है सरसों का इस्तेमाल किया है। तो सरसों के तेल का सबसे मेन पॉइंट होता है इसे बहुत ही अच्छे से गर्म करना। अगर तेल कच्चा रह जाता है तो रेसिपी हमारी मतलब अच्छी नहीं बनती है, इसमें सरसों के कच्चे तेल की स्मेल आती है। तो तेल बहुत ही अच्छे से गर्म कीजिए, बहुत ही खास टिप है दोस्तों। तो मिर्ची को मैंने फ्राई कर दिया है, अब इसे मैंने एक प्लेट के अंदर निकाल दिया है। अब हमने जो तुरई कट करके रखी थी ना, धो के पील करके कट करके रखी थी, उसे भी हम इस तेल के अंदर डाल देंगे। और तुरई को जो है हम सॉफ्ट होने तक बीच-बीच में चम्मच चलाते हुए इसे पका देंगे। तो सॉफ्ट होने तक पकाना है। कि भरवा तुरई भी आपने बहुत खाई होगी, बस ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है, तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो इस तरह से हम बीच-बीच में चम्मच चलाते रहेंगे। इसके ऊपर लगा देंगे ढक्कन ताकि ये बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। बीच में ढक्कन को हटाइए और फिर इसके अंदर स्पून को घुमाइए। इसी तरह से जब तक पकाना है तब तक तुरई आपकी जो है बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए। तुरई एकदम फ्रेश देख के, सॉफ्ट देख के लीजिए।
तो ये देखिए, यहाँ पे तुरई जो है कलर भी चेंज हो चुका है, आप देख पा रहे हैं। और चेक भी कर लेंगे हम कि तुरई हमारी पकी है कि नहीं। तुरई एकदम कौली यानी कि कच्ची देख के लीजिए, ज़्यादा पकी हुई या फिर हार्ड दिखे जैसी तुरई मत लीजिए। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छे से टूट रही है, यानी कि तुरई सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इन तुरई को जो है बाहर निकाल देंगे एक प्लेट के अंदर। जिस प्लेट के अंदर हमने मिर्ची को निकाला था, उसी के अंदर हम इसे भी निकाल के रख देंगे। कोई भी डाउट है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो आप हमसे। और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, रतन कुंवर बाईसा नाम से हमारी आईडी है दोस्तों। तो ये हमने सारी तुरई को जो है बाहर निकाल दिया है और तेल जो है हमने इसके अंदर ही रहने दिया है, क्योंकि हमें इसमें और एक दो चीज़ पकानी है। तो तेल गरम ही है, इसके अंदर हम क्या करेंगे ना, सबसे पहले दो साबुत लाल मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची की क्वांटिटी आप दोस्तों अपने हिसाब से रखिए, बट ये जो रेसिपी है थोड़ी स्पाइसी और खट्टी रहती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो तेल के अंदर मैं यहाँ पे दो साबुत लाल मिर्ची ऐड कर रही हूँ और हम यहाँ पे ऐड कर देंगे दो टमाटर। टमाटर को जो है मैंने इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करके ले लिया है। आप चाहो तो बारीक कट करके भी ले सकते हो। ऐसे भी हमें इन्हें पकाना है। तो इस तरह से स्पून चलाते हुए ढक्कन लगा के टमाटर को भी हम सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। इसके अंदर और एक मेन इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे, वो है इमली। एक नींबू के साइज़ की जो है आपको इमली ले लेना है और इसे भी इसके अंदर ऐड कर देना है। ध्यान रहे दोस्तों, इसके अंदर बीज ना रहे। तो देखिए मेरे हाथ से भी बीज गिर गया है, तो इस बीज को जो है मैं बाहर निकाल दे रही हूँ। और इमली, टमाटर और मिर्ची को जो है सॉफ्ट होने तक हम पका लेंगे। इसके ऊपर ढक्कन लगाएंगे तो बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगी। तो एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए, देखने से ही पता चल रहा है कि टमाटर जो है सॉफ्ट हो चुके हैं। इस तरह से प्रेस करेंगे ना तो इसके ऊपर का छिलका जो है निकल आएगा। तो आपको क्या करना है ना, सारे टमाटर के छिलके को निकाल देना है। तो सारे टमाटर के छिलके जो हैं हम इस तरह से स्पैचुला से प्रेस करके निकाल देंगे और हम इन्हें बाहर फेंक देंगे। ऐसे भी टमाटर के छिलके जो हैं दोस्तों पेट में भी जाके नहीं घुलते हैं, तो इन्हें हम बाहर निकाल देंगे। इससे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता वैसे खास विशेष। तो टमाटर के सारे छिलके निकाल दिए हैं। अब इसे भी हम बिल्कुल ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पे मैंने इन्हें सब एक प्लेट के अंदर ले लिया है। तुरई, टमाटर और हरी मिर्ची, इन्हें एकदम ठंडा होने दे देंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे एक ब्लेंडिंग जार। तो ब्लेंडिंग जार के अंदर सबसे पहले हम तुरई और हरी मिर्ची को थोड़ा सा पीस के ले लेंगे। ज़्यादा नहीं पीसना है, थोड़ा ही पीसना है। तो एक बार हम इसे मिक्सी में पीस के चला लेंगे।
तो ये देखिए, आप देख पा रहे हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटर, इमली और लाल मिर्ची जो हमने फ्राई करके रखे हैं। और इसके अंदर इस स्टेज पे हम यहाँ पे नमक भी ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स, कम मेहनत में ये बनके तैयार हो जाती हैं। तो ये देखिए, इसे हमने पीस के रेडी कर दिया है। हम आज बनाए रहे हैं साउथ इंडियन स्पेशल तुरई की चटनी। ये दोस्तों हमारी चटनी बनके तैयार हो चुकी है। इसे आप एक हफ्ते भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में। तो मैंने यहाँ पे एक पैन में तड़के के लिए तेल गरम कर दिया था, राई, जीरा, हींग डाल दिया है। यहाँ पे डाल रही हूँ सफ़ेद उड़द दाल और चने की दाल और थोड़े से कड़ी पत्ता। तो दालों का सुनहरा कलर आने तक हम इसे अच्छे से पका के ले लेंगे। अब इस तड़के को जो है हम इस चटनी के ऊपर सर्व कर देंगे, यानी कि चटनी के ऊपर डाल देंगे। और इसे आप गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व कीजिए दोस्तों, यकीन मानिए दिल खुश हो जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।